हाँ जी, राम राम जी। सरकारी नौकरी चाहिए है तो आपको ये काम करना ही होगा, चाहे रो रो के कर लो, चाहे हंस के कर लो। बिना मांगे माँ दूध भी नहीं पिलाती एक समय के बाद। तो आप हमारी सरकारों से, हमारे नेताओं से कैसे उम्मीद कर सकते हो कि बिना मांगे आपको नौकरी मिल जाएगी, और वो भी सरकारी, और वो भी तब जब हमारी जो सत्ता है वो अब ऐसे हाथों में हो, हमारा सिस्टम ऐसे हाथों में हो जो सरकारी नौकरी को प्राइवेट निजीकरण की तरफ लेके जा रही है। आप उस समय कैसे उम्मीद कर सकते हो कि घर बैठे आराम से आपको नौकरी मिल सकती है? आपको चिल्लाना पड़ेगा, आपको चीखना पड़ेगा, आपको सरकार से नौकरी मांगनी पड़ेगी, तब जाके आपके हाथ में नौकरी लगेगी। अब इसके लिए आप हंसते हंसते काम कर जाओ, इसके लिए चाहे आप रो रो के भाई कुछ भी कर जाओ, लेकिन करना पड़ेगा आपको ये काम। आप छप्पन सत्तावन से जुड़े हैं, आपकी भर्ती तभी निपटेगी जब आप सरकार को कहोगे कि कम से कम कोर्ट में जाके पैरवी तो कर ले हमारी, गलत है या सही है जवाब तो दे दो आप, ताकि भर्ती निपट जाए। इसके अलावा भर्तियों का सिस्टम सुधारना है तो भी सरकार को बताना पड़ेगा, नई भर्तियां निकलवानी है तो भी सरकार को बताना पड़ेगा, हरियाणा पुलिस की भर्ती ढंग से करवानी है, सभी बच्चों को मौका दिलाना है तो भी सरकार को बताना पड़ेगा, नई भर्तियां निकलवानी है तो भी सरकार को बताना पड़ेगा। ऐसे ये सरकार भर्ती नहीं करेगी। आपको अपना दम दिखाना पड़ेगा कि युवाओं में भी दम है, और इस सरकार ने इग्नोर कर रखा है, खासकर यूथ को, कि यूथ की हमें कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि इनको पता है कि इंडिया का यूथ तो रील देखने में बिजी है, उसको महसूस ही नहीं होने दे रहे हैं। आप लोग महसूस ही नहीं होता होगा कि बेरोजगार हो आप, क्योंकि पूरा का पूरा दिन आपको कभी किसी का डांस, कभी किसी के टोच, किसी के चोचले, कभी किसी के चोचले, यही देखने में आपका पूरा दिन निकल जाता है। नेट इतना सस्ता कर दिया है कि आप 200-300 रुपए में पूरा महीना, आपको पता ही नहीं चलेगा कि आप खाली भी हुए हो, पूरा का पूरा महीना आपका निकल सकता है। आपके हाथ में मोबाइल दे दो, ऐसे ऐसी चीज आपको दिखती रहेगी। सरकार को इन्हीं चीजों का फायदा हो रहा है। मोबाइल ना होता तो आपको पता चलता कि आप बेरोजगार बैठे हो। बेरोजगारी दूर करनी है अपनी तो सरकार के सामने अपनी बातें रखनी पड़ेगी। आपको कहना पड़ेगा कि हमें नौकरी चाहिए, हमें मंदिर मस्जिद ठीक है वो भी चाहिए, हमारी संस्कृति है, लेकिन रोजगार भी बहुत जरूरी है। रोजगार के बगैर बात नहीं बनेगी, या फिर मंदिरों के बाहर ही हमें कटोरा लेके बैठना पड़ेगा यदि पढ़ेंगे नहीं, यदि रोजगार नहीं मिलेगा तो।
तो दोस्तों, युवाओं को एकजुट होके, चाहे आप किसी भी भर्ती से जुड़े हैं, आपको ये काम करना पड़ेगा, आपको इकट्ठा होके आना पड़ेगा, इकट्ठा होके सरकार को बताना पड़ेगा कि हम भी इस धरती के ऊपर रह रहे हैं, हम भी इस धरती के ऊपर रह रहे हैं, हमें ऐसे इग्नोर मत करो। सबसे ज्यादा वोट बैंक यूथ का ही तो है, ये यूथ ही तो देश का भविष्य तय करेंगे। तो ये सरकारें क्या चीज हैं? जब देश का भविष्य यूथ तय करेगा तो सरकारें क्या चीज है, ये पार्टियां क्या चीज हैं। तो इन पार्टियों को इग्नोर नहीं करना है यूथ को। पार्टी ध्यान दे इस चीज के ऊपर, जो सत्ता में है वो भी, जो सत्ता में आने की कोशिश कर रही है वो भी। यूथ के बगैर बात नहीं बनेगी। तो सभी साथी इकट्ठा होके, सभी बेरोजगारी का जो टैग लगा हुआ है ना, आपने मेहनत बतेरी कर ली, आपने पांच साल हो गए हैं लगातार, आप कभी हरियाणा जी के, कभी इंडिया जी के, कभी मैथ, कभी रीजनिंग, आप अपनी आंखें फोड़ रखी है आपने पांच साल से, लेकिन रोजगार नहीं मिला है। आपकी कमी की वजह से नहीं, बल्कि हमारे सिस्टम की कमी की वजह से। सिस्टम में तो खामियां हैं। यदि सीईटी के ऊपर कोर्ट केस हो रखा है, वो किसी बच्चे ने जानबूझकर नहीं किया, उसको पता है कि भाई कमी है तो केस किया है, वो किसकी गलती है? वो किसी यूथ की गलती नहीं है, वो सरकार की गलती है, सिस्टम की गलती है कि उसने कमियां छोड़ी, उसने लूप होल छोड़े। क्या पढ़ा लिखा नहीं बैठा जो सीईटी की पॉलिसी को अच्छे से बना पाता? आपने पांच साल निकाल दिए, कोई ढंग का सुधार नहीं किया पॉलिसी के अंदर। क्या इतनी भी अक्षमता नहीं है स्टाफ के अंदर? नहीं है तो नए युवाओं को मौका दो, सब कुछ बदलेगा। तेरह तारीख को जींद के अंदर युवा इकट्ठे होने जा रहे हैं, सरकार को यह बताने के लिए कि हम भी इस धरती पे एग्जिस्ट करते हैं, हमें भूलो मत, इग्नोर मत करो। बहुत सारे प्रयास किए जा चुके हैं, बहुत सारे प्रयास आगे करने पड़ सकते हैं, ये उन्हीं में से एक प्रयास है दोस्तों। सरकार कोर्ट में फंसी सभी भर्तियों को जल्द से जल्द बाहर निकाले। जब तक सरकार सरकार की तरफ से कोई नुमाइंदा कोर्ट में जाके नहीं बताएगा कि हमसे गलती हुई है या हमने जो कर रखा है वो सही है, जब तक वो भर्ती कोर्ट से बाहर कैसे आएगी, तब तक वो भर्ती पूरी नहीं होगी। तो हम यही तो रिक्वेस्ट कर रहे हैं, और हम आपसे और कुछ थोड़ी मांग रहे हैं। बचे हुए ग्रुप का पेपर जल्दी लिया जाए। सीईटी का पेपर कुछ ग्रुपों का ले लिया, कुछ ग्रुपों का पेंडिंग है, पता नहीं है, आता नहीं है, इनका अता पता कुछ हो जाए, बके बचे हुए ग्रुपों के पेपर जल्दी से जल्दी ले ली जाए, यही तो सरकार को बताना चाहते हैं।
पुलिस की भर्ती में सभी बच्चों को मौका मिले, केवल सीईटी पास को मौका नहीं दिया चाहिए, बल्कि सभी को मौका मिलना चाहिए, सिर्फ टॉपर को नहीं, सभी सीईटी पास युवाओं को मौका मिलना चाहिए। अभी चार गुना को मौका दिया जा रहा है, नहीं, जितनों ने जिन्होंने सीईटी पास कर रखा है उन सभी को मौका मिलना चाहिए। बल्कि मैं तो ये कहूंगा कि सीईटी चार साल से एक बार ही हुआ है, लेकिन हर साल होना था। अब उनकी क्या कमी है जो इसी साल या पिछले साल पुलिस भर्ती के लिए एलिजिबल हुए हैं, सीईटी के लिए एलिजिबल हुए हैं। यदि टाइम टू टाइम सीईटी होता तो बहुत सारे बच्चे और इस सीईटी में एलिजिबल होते और इस हरियाणा पुलिस की भर्ती में एलिजिबल होते, तो मौका तो उस सभी को मिलना चाहिए। ये सरकार को बता रहे हैं हम इसके माध्यम से। तेरह तारीख को जींद के अंदर, जी हाँ, जाट धर्मशाला है अर्बन स्टेट के अंदर जींद में, वहां पे सभी युवा इकट्ठा हो रहे हैं। जल्दी से जल्दी नई रिक्रूटमेंट हो, भर्तियां, नई भर्तियां निकाली जाए, hkrn के माध्यम से नहीं, HSSC HPSC के माध्यम से, ढंग से, प्रॉपर पैटर्न से, सिलेबस के साथ, एग्जाम शेड्यूल के साथ, प्रॉपर शेड्यूल के साथ नई भर्तियां निकाली जाए, ताकि युवा अपना कंसीडर पूरा अच्छा टारगेट है उसके ऊपर कर सके, फोकस उसके ऊपर कर सके। ये कुछ मांगे हैं, और भी एकाध मांग आपके पास हो सकती है, आप आके अपनी बात रख सकते हैं, अपनी बात बोल सकते हैं। जब सभी युवा, पूरे इंडिया के युवा आएंगे, पूरे हरियाणा के युवा आएंगे, तो दोस्तों बात सुनी भी जाएगी, बात मानी भी जाएगी। ये कोई गलत बात नहीं है कि भाई गलत बात है, किसी इनवैलिड बात को हम धक्के से मनवाना चाहते हैं। हम वैलिड बात को, जो जायज है, जायज है, उस बात को ही हम सरकार के सामने रख रहे हैं। और हम चाहते हैं कि ये जो मांगे हैं ये सरकार के द्वारा पूरी जितना जल्दी हो उतना जल्दी पूरी करनी, ठीक है ना, जितनी जल्दी हो उतना जल्दी पूरा करना अनिवार्य है। आज हम वेट में हैं भर्तियों की, यदि ऐसी ही हालात रही ना, कल आप वेट करोगे इस कुर्सी की। इस बात का विशेष ध्यान रखेंगे। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि सभी को पता चल जाए कि हरियाणा के युवा परेशान कितने हैं और अब परेशानी से बाहर निकलने के लिए कौन सा रास्ता अपना रहे हैं। सरकार को बताना चाहते हैं बस कि हाँ, इस धरती के ऊपर युवा भी, यूथ भी रहता है, जिसको आप लोग भूल रहे हो। तो कौन कौन बेरोजगारों की इस महारैली के अंदर, जी हाँ, बेरोजगारों की इस महारैली के अंदर तेरह तारीख को जींद के अंदर पहुंच रहा है, कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइए। इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि सभी को पता चल जाए कि तेरह तारीख को जींद के अंदर महारैली होने जा रही है। धन्यवाद।